जब भी हम एज अ क्रिएटर काम करते हैं फेसबुक पर तो यहाँ हमें अपने सभी कंटेंट को और अपनी प्रोफाइल को पब्लिक करना होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जो आपका कंटेंट है, आपकी प्रोफाइल है, वो कोई ना देख सके, यानी कोई भी आपकी प्रोफाइल को और आपके कंटेंट को एक्सेस ना कर पाए, ना तो आपकी प्रोफाइल उनको शो करे, ना ही आपका कंटेंट उनको दिखे, यानी आपके फोटोज होते हैं, वीडियोज होती हैं, रील्स होती हैं, वो आप चाहते हैं कि वो प्राइवेट रहें, मैं जिनको चाहूं वही लोग उसको देख सके, जो फेसबुक पर मेरे फ्रेंड्स हैं सिर्फ वही उसको देख पाएं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से Facebook profile lock काम करता है। और जब आप Facebook profile lock को इनेबल कर लेंगे तो आपकी जो प्रोफाइल है वो पूरी तरह से लॉक हो जाएगी और कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा, ना ही कोई रील्स, फोटोज या वीडियोस वगैरह को देख पाएगा जो आपने अपने फेसबुक पर पोस्ट किया हुआ है। साथ ही दोस्तों, अगर आप क्रिएटर हैं तो फिर आपको प्रोफाइल लॉक नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको रीच चाहिए होती है, आप चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक मेरी बात पहुंचे। तो अगर आपको इसको लॉक करना है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूं किस तरह से आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। इसको जानने के लिए वीडियो पर बने रहिए। मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं टेक हुसैन यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन जरूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल फोन में फेसबुक को ओपन कर लेना है। उसके बाद प्रोफाइल वाले आइकन पे आपको टैप करना है। फिर स्क्रॉल करने के बाद आपको जाना है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में। उसके बाद सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। अब यहां पर आपको प्राइवेसी चेकअप करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। यहां पे आपको पहला ही ऑप्शन मिलता है who can see what you share, यानी आप जो शेयर कर रहे हैं उसे कौन देख सके। तो सिंपली आपको इस पर टैप कर देना है। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा, तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू कर देना है। यहाँ पर आपको तीन स्टेप दिए गए हैं। पहला है कि आपका बर्थडे जो है वो कौन देख सके, तो फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड है या पब्लिक आप इसको करना चाहें या ओनली मी करना चाहें तो आप यहां से कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे जो आपकी डेट ऑफ बर्थ का जो लास्ट का ईयर है आपका, वो कौन देख सके वो भी आप यहां से कर सकते हैं। आपका होम टाउन कहाँ का है उसको अगर आप दिखाना चाहें, पब्लिक करना चाहते हैं या प्राइवेट करना चाहते हैं, सिर्फ फ्रेंड्स को दिखाना चाहते हैं, वो आप यहां से कर सकते हैं। अगर आप अपनी रिलेशनशिप को, चाहे वो सिंगल हो, मैरिड हो, जो भी है, वो अगर आप शो कराना चाहते हैं वो भी यहाँ से पब्लिक पे क्लिक करके फ्रेंड्स या फिर ओनली मी या फिर पब्लिक यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आपको अपनी करंट सिटी को, वर्क को, एजुकेशन को, फ्रेंड्स एंड फॉलोइंग्स वगैरह को, इनको अगर करना है तो यहां पर आप किसी एक टॉपिक को या किसी एक ऑप्शन को आप यहां से हाइड अनहाइड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरी प्रोफाइल भी लॉक ना करूं और मेरा जो डेटा है वो प्राइवेट हो जाए, तो वो आप यहां से कर सकते हैं। ये करने के बाद आप यहां नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आता है कि आपकी पोस्ट और स्टोरीज कौन देखे। जैसे डिफॉल्ट ऑडियंस में ये है कि आप इसको क्या करना चाहते हैं, सिर्फ फ्रेंड्स को करना चाहते हैं, पब्लिकली ना हो, अगर कोई आपका फ्रेंड हो तभी देख पाए, तो आप यहां से कर सकते हैं। इसके अलावा स्टोरीज वगैरह कौन देख पाए वो भी आप यहां से कर सकते हैं। फिर है लिमिट लास्ट पोस्ट, Change who can see past post that were public और फ्रेंड ऑफ फ्रेंड और टू ओनली, ऐसा करके इसको भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाता है ब्लॉक लिस्ट करने के लिए। अगर आप किसी को ब्लॉक लिस्ट करना चाहते हैं, अपनी प्रोफाइल उससे हाइड करना चाहते हैं, वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ये तो है कि अगर आप पार्सली अपनी फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करना चाहते हैं या किसी एक फंक्शन को, किसी एक ऑप्शन को लॉक करना चाहते हैं, इस तरह कर सकते हैं। यहां से बैक आ जाएंगे और अब बात करेंगे कि किस तरह आप अपनी पूरी प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। तो प्रोफाइल को लॉक करने के लिए हमें सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में ही रहना है और स्क्रॉल करने के बाद ऑडियंस एंड विजिबिलिटी में आना है। विजिबिलिटी में आने के बाद पहला ही ऑप्शन आपको यहाँ प्रोफाइल लॉकिंग का आएगा, लेकिन मेरे को इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि मेरा क्रिएटर अकाउंट है। तो आप 10 सेकंड दीजिए, मैं इस अकाउंट को स्विच कर लेता हूं, उसमें दिखाता हूं जिसमें मेरा क्रिएटर अकाउंट नहीं है। यहां से मैंने अपनी प्रोफाइल का स्विच कर लिया है और जहां पे मेरा क्रिएटर अकाउंट नहीं है, यानी मैं एज अ क्रिएटर काम नहीं कर रहा हूं, उस प्रोफाइल में आप देखेंगे ऑडियंस एंड विजिबिलिटी में आपको पहला ही ऑप्शन मिल रहा है प्रोफाइल लॉकिंग का। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। यहां क्लिक करने के बाद आ जाता है लॉक योर प्रोफाइल। तो यहां सिंपली लॉक योर प्रोफाइल, ये जो नीला वाला बटन आपको यहां पे दिखाई दे रहा है, इस पर सिंपली क्लिक करना है और उस पर क्लिक करते ही आपकी जो प्रोफाइल है वो पूरी तरह से लॉक हो जाएगी। यहां पे मैं करना नहीं चाहता, जैसे ही लॉक हो जाएगी तो फिर यहां से जो आपका कंटेंट है वो किसी को शो ही नहीं होगा, यानी जो भी आप पब्लिकली आपको सर्च करेगा फेसबुक पर, तो जैसे ही यहां पे आपकी प्रोफाइल पूरी तरह से लॉक हो जाएगी तो कोई भी आपके कंटेंट यानी रील्स को, पोस्ट्स को और आपकी वीडियोस वगैरह को यहां पर एक्सेस नहीं कर पाएगा, नहीं देख पाएगा। आई होप ये वीडियो आपको काफी इंफॉर्मेटिव लगी होगी। ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।